हेलो एवरीवन, आज मैं आपको Cost Sheet में valuation of closing stock of finished goods बताने वाला हूँ। ओके, तो वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक यानी कि valuation of closing stock of finished goods का यहाँ बात किया जा रहा है। इसमें आपको चार मेथड्स फॉलो करने होते हैं। First in first out method, जिसे हम शॉर्ट में FIFO कहते हैं, last in first out method जिसे हम लीफो कहते हैं, और सिंपल एवरेज method जिसे हम शॉर्ट में सैम कहते हैं, और वेटेड एवरेज method जिसे हम वैम कहते हैं। ओके, ये चार मेथड्स हैं, ठीक है। इन चारों मेथड्स का यूज़ करके हम वैल्यूएशन करते हैं किसका, closing stock of finished goods. लेकिन आपको closing stock of finished goods कहाँ पर देखने को मिलता है ये आपको समझना होगा। मैं आपको कुछ इसके लिए पुरानी बातें याद दिलाना चाहता हूँ। ओके, ये आप देख सकते हैं, ये है Cost Sheet का फॉर्मेट। मैंने सारा कुछ एक्सप्लेन कर दिया है पहले वाले वीडियो में और इसके ऊपर हम क्वेश्चन भी कर चुके हैं। ओके, देखिए आपको सारे इन्फॉर्मेशंस दिए रहेंगे। ओके, जैसा कि और भी क्वेश्चंस में दिया रहता है, सारे इन्फॉर्मेशंस आपको दिए रहेंगे। आप प्राइम कॉस्ट ईजिली निकाल पाओगे, ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट निकाल पाओगे, नेट फैक्ट्री, फैक्ट्री कॉस्ट निकाल पाओगे, सब कुछ आप निकाल सकते हो। लेकिन ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड भी हो जाएगा, जितने एक्सपेंसेस दिए रहेंगे। आप जब क्वेश्चन में यहाँ पर आओगे तो आप कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन तक सारा इन्फॉर्मेशन आपको दिया रहेगा क्वेश्चन में, आप निकाल सकते हो, और opening stock of finished goods भी दिया रहेगा। लेकिन इसके बाद का जो इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पे आप देख सकते हो closing stock of finished goods, यहाँ पर आपको वैल्यूएशन करना होगा। यहाँ पर आपको क्वेश्चन में अमाउंट नहीं दिया रहेगा। ओके, तो यहाँ पर मैंने उस वक्त भी लिख कर रखा था कि आपको ये जो closing stock of finished goods है ये आपको वैल्यू यहाँ पर कंप्यूट करना होगा। ओके, कि यहाँ पर क्या कॉस्ट आएगा। आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन इसके बजाय दिए रहेंगे, जैसे कि units, unit sold, opening stock of finished goods का क्या यूनिट्स है, closing stock of finished goods का क्या यूनिट्स है। ओके, अभी हम सब देखेंगे, मगर आप समझ लें कि आपको वैल्यूएशन कहाँ करना होगा। ये सारा इन्फॉर्मेशन आपको दिया रहेगा, ये आप इजीली निकाल पाओगे सारा चीज़, और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी आप निकाल सकते हो उस क्वेश्चन में। लेकिन जब आप आगे बढ़ोगे तो आपको यहाँ पर प्रॉब्लम आएगा, ये चीज़ आपको अलग से निकालना होगा। ऐसे क्वेश्चंस अक्सर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, चाहे आप bcom के स्टूडेंट हो, CA के स्टूडेंट हो, cma के स्टूडेंट हो, जिसके भी स्टूडेंट हो, ऐसे क्वेश्चंस वहाँ पूछे जाते हैं। ओके, तो इसीलिए ये मैं आपको क्वेश्चन करा रहा हूँ, ऐसा टॉपिक आपको मैं करा रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको वैल्यू कंप्यूट करना होगा कि कितना वैल्यू आपको, यहाँ पर भी मैंने लिख दिया है कि वही चारों मेथड्स जो है FIFO, लीफो, सैम और वैम, इसी के थ्रू यहाँ पर वैल्यूएशन किया जाता है। अभी तक जितना क्वेश्चन हम लोगों ने किया था उसमें आपको ऐसे वैल्यू दिए गए थे, ओके, कि closing stock of finished goods का क्या वैल्यू है, क्या कॉस्ट है। लेकिन अब जो क्वेश्चन आएंगे उसमें वैल्यू नहीं दिया रहेगा, उसमें कॉस्ट आपको, आपको नहीं बताया हुआ रहेगा। ओके, तो अब हम देखते हैं, आज हम FIFO method देखेंगे। ओके, FIFO method देखेंगे कि FIFO method क्या कहता है। ठीक है, अब हम चलते हैं FIFO, FIFO method की तरफ। ओके, तो ये आप देख सकते हो, मैंने एक डायग्राम के थ्रू आपको समझाने की कोशिश की है। ये फैक्ट्री है, फैक्ट्री से फिनिश्ड गुड्स हुआ, यानी कि जो सामान पूरे तौर पे बन चुका है, अब वो सेल्स डिपार्टमेंट में गया। अब सेल्स डिपार्टमेंट के अंदर क्या हो रहा है ये मैं आपको दिखाने की यहाँ कोशिश किया हूँ। अगर आप FIFO method फॉलो कर रहे हो तो FIFO का फुल फॉर्म होता है first in first out. आपको नाम से ही समझ आएगा कि जो सामान आपको पहले मिला वो आप पहले बेचोगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये सेल्स डिपार्टमेंट है और ये सेल्स डिपार्टमेंट के अंदर क्या चल रहा है वो आपको समझना होगा, तभी आप FIFO method को अच्छे से समझ पाओगे। तो ये आपको एक बंदा नज़र आ रहा होगा, ये सेल्स मैनेजर है। मैंने इसे क्या कर रखा है कि FIFO method फॉलो करने के लिए और FIFO method से सामान बेचने के लिए, यानी कि closing stock और जो finished goods होगा उसका वैल्यूएशन FIFO method के थ्रू होगा। आप यहाँ देख सकते हो, ये आप गुड्स समझ लो और ये भी आप गुड्स समझ लो। क्या गुड्स है ये? finished goods है, यानी कि सामान बेचने के लायक है, यानी कि ये सेल किया जा सकता है, पूरे तौर पे तैयार है। ठीक है, तो ये सेल्स डिपार्टमेंट में मैंने भेजा और ये opening stock of finished goods है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका ये मतलब हुआ कि ये सामान पिछले साल का है, लास्ट ईयर का है, जो मेरा सेल्स मैनेजर बेच नहीं पाया है। क्या नहीं कर पाया? बेच नहीं पाया है पिछले साल, और इस साल अभी तक ये सेल्स डिपार्टमेंट में पड़ा हुआ है। और ये यूनिट्स प्रोड्यूस्ड किया, ये इस साल का सामान है जो मैंने अपने सेल्स मैनेजर को दिया, इस साल का सामान। ओके, ये पुराना सामान है, ये नया सामान है। और अभी जो ये बातें हैं ये आप अभी इग्नोर करें, बल्कि आप सिर्फ ऊपर के मैकेनिज्म को समझें कि FIFO method हम फॉलो करते हैं तो कैसे हमें सेल करना होगा। ये पुराना सामान है और ये नया सामान है, और इन सब जो अमाउंट यूनिट्स ये सब लिखे हैं अभी आप इसे इग्नोर करें। बस इतना समझे कि ये पुराना सामान है, opening stock of finished goods, और ये यूनिट्स प्रोड्यूस किया गया अभी अभी। ओके, ये पुराना सामान है। तो जब हम FIFO method फॉलो करेंगे तो मैं अपने सेल्स मैनेजर को बोलूँगा कि जो पुराना सामान है वो पहले बेचा जाए। ओके, और फिर उसके बाद जब ये वाला सामान ख़त्म हो जाएगा तब मैं क्या करूँगा, इस सामान को ख-, बेचना शुरू करूँगा। यानी कि ये बंदा वही करेगा कि पहले इसे बेचेगा, उसके बाद जो अभी अभी प्रोड्यूस किया है वो इसे बेचना फिर शुरू करेगा। ठीक है, यही FIFO method कहता है। अब हम धीरे-धीरे और भी इंफॉर्मेशंस में चलते हैं। जैसे कि बताया गया है कि यहाँ पर यूनिट्स जो है opening stock of finished goods का यूनिट्स जो पिछले साल बचा हुआ था वो था टेन थाउजेंड रुपीज़, जिसका वैल्यू क्या था, वैल्यू था फिफ्टी थाउजेंड। सी ओ पी लिखा है मैंने, सी ओ पी का मतलब होता है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। ओके, पिछले साल बनाने में पचास हज़ार रुपये खर्च हुए थे इस टेन थाउजेंड यूनिट्स को जो बच चुका है। ओके, और इस बार जो मैंने सामान बनाया है वो है सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ का, लेकिन आपको क्वेश्चन में ऐसे यूनिट्स मिसिंग रहेगा, यूनिट्स नहीं बताया रहेगा, ठीक है। और फिर जब हम स्टोरी में आगे की तरफ बढ़ते हैं तो बाद में हमें पता चलता है कि कुछ सामान मेरा जो सेल्स मैनेजर है नहीं बेच पाया। यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा सा सामान बचा है जो मेरा सेल्स मैनेजर नहीं बेच पाया, यानी कि अनसक्सेसफुल है ये, ये सामान बेचने में, यानी कि बच गया closing stock of finished goods. और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यूनिट्स बताया गया है, यहाँ पर यूनिट्स बताया गया था, यहाँ पर यूनिट्स बताया गया था, लेकिन आपको इसका ही इसी closing stock of finished goods का वैल्यूएशन करना है। अभी हम क्या फॉलो कर रहे हैं, FIFO method, तो उसके थ्रू हम इसका वैल्यूएशन करेंगे। ओके, ये सारा सामान अवेलेबल था, ये पुराना सामान ये अभी बन के आया, और जब हम साल के आखिर में गए, जब बुक्स ऑफ अकाउंट्स बंद हो, बंद होने वाला है, तब इतना सामान बच गया, नहीं बेच पाया मेरे सेल्समैन ने, यानी सेल्स मैनेजर ने। ओके, अब हम देखते हैं कि इसने साल भर में कितना सामान बेचा। तो यहाँ पर भी आपको बताया गया है यूनिट सोल्ड 17,000 यूनिट्स। ओके, कितना यूनिट सोल्ड किया गया, 17,000। अब हम सबसे पहले यूनिट्स कितना प्रोड्यूस किया गया है जो आपको मिसिंग है, बताया नहीं गया है, सिर्फ इतना बताया गया है कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन उन यूनिट्स का जो इस बार मैंने बनाया उसका है 60,000 रुपीज़। ओके, अब हम देखेंगे इसका यूनिट्स क्या होगा। देखिए, आप बातों को अच्छे से समझिएगा कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए, ये आपका पुराना सामान है, opening stock of finished goods. मैं FIFO method फॉलो कर रहा हूँ, तो मैं अपने सेल्स मैनेजर को बोलूँगा कि पहले ये सामान बेचे। तो इसने पूरा कितना बेचा है, टोटल टोटल बेचा है 17,000 यूनिट्स। 10,000 यूनिट्स पहले का था, तो इसने सबसे पहले इसमें से 10,000 यूनिट्स बेचा होगा। ओके, अब 10,000 तो उसने बेच दिया। अब 10,000 बेचने के बाद 7,000 अभी भी रह जाता है। 17,000 बेचा है तो 10,000 इसमें से बेच दिया पुराने सामान में से। अब पुराने सामान में से बेचने के बाद अभी भी 7,000 रह जाता है। तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर 7,000 यूनिट्स उसने यहाँ से लिए होंगे। ओके, यहाँ से लिए होंगे, ठीक है। तो मैं आपको ये इस शीट में बता देता हूँ करके इसका कैलकुलेशन। देखिए, 7,000 यूनिट्स यहाँ से लिए होंगे, ये यूनिट्स जो प्रोड्यूस किया है मैंने इस साल, ठीक है। तो मैंने 7,000 यूनिट्स ले लिया, प्लस अभी प्लस करूँगा, और जो सामान बच गया 3,000 वो भी तो इसमें इंक्लूडेड होगा। ये तो बाद का इंफॉर्मेशन दिया गया कि 3,000 यूनिट्स बाद में बच जाता है, ये अनसक्सेसफुल हो गया बेचने में, तो वो 3,000 भी ले लिया मैंने। तो यानी कि यूनिट्स प्रोड्यूस कितना किया गया, 10,000 यूनिट्स।
ओके, अब हम चलते हैं ये देखने के लिए कि closing stock of finished goods का क्या वैल्यूएशन होगा। यहाँ पर हमें फिगर पता चल गया है कि यहाँ यूनिट्स प्रोड्यूस किया गया है इस साल टेन थाउजेंड यूनिट्स। अब हम देखते हैं closing stock of finished goods का क्या वैल्यू होगा, क्या वैल्यू होगा। आप देख सकते हैं यहाँ यूनिट्स आपको बताया हुआ है और इसके ही हेल्प से मैंने यहाँ पर पता लगा लिया कि यहाँ पर कितना यूनिट्स आएगा और यूनिट सोल्ड तो आपको ऐसे इन्फॉर्मेशन दिया रहेगा। ठीक है, अभी हम FIFO method फॉलो कर रहे हैं। अब ये यूनिट्स प्रोड्यूस्ड हो गया टेन थाउजेंड यूनिट्स। अब आप ये देखें कि एक यूनिट का यहाँ पर प्राइस क्या होगा। ठीक है, एक यूनिट का प्राइस, एक यूनिट का प्राइस होगा यहाँ पर fifty thousand divide by ten thousand. Fifty thousand cost of production था, टेन थाउजेंड यूनिट्स आपने बनाया है, तो एक यूनिट का प्राइस क्या होगा, फाइव रुपीज़। तो opening stock of finished goods का जो रेट हुआ वो हुआ पाँच रुपये। ओके, ठीक है, और जो इस बार मैंने सामान बनाया है वो बनाया है टेन थाउजेंड यूनिट्स, जो यहाँ मैंने लिखा, और इसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितना है, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़। तो sixty thousand divide by ten thousand आप करेंगे तो आएगा आपके पास रेट सिक्स रुपीज़। अब आपको ये डिसाइड करना है कि closing stock of finished goods का क्या वैल्यूएशन होगा, कैसे होगा वैल्यूएशन। रेट तो पता चल गया, एक का यहाँ छः रुपये है और एक का यहाँ पाँच रुपये है। अब आपको ये पता लगाना है कि ये तो ये जो थ्री थाउजेंड यूनिट्स है इस, इसका क्या वैल्यू होगा। ओके, तो अगर आप FIFO फॉलो कर रहे हैं तो ये सामान तो आपने बेच दिया। ओके, ये सामान आपने बेच दिया। अब जो सामान ये बचा है वो इसमें से बचा होगा जो अभी आपने इस बार बचाया यानी बनाया। ओके, अब इस बार आपने बनाया उसमें से ये सामान बचा होगा, तो आप रेट क्या लेंगे, आप रेट लेंगे सिक्स रुपीज़। ओके, तो इसका मतलब इसका यहाँ वैल्यू क्या होगा, FIFO अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो six into three thousand units, तो ये हो गया एटीन थाउजेंड रुपीज़। ओके, एटीन थाउजेंड यहाँ पर closing stock of finished goods का वैल्यू होगा। अब मैं आपको ये मैंने लॉजिक बताया, सारा कुछ यहाँ पर लॉजिक था, लॉजिकल था सारा कुछ कि कैसे कैसे मैंने सारा कुछ कंप्यूट किया। अब अगर आपको फिर भी समझ नहीं आया तो आप फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने फॉर्मूला भी लिख कर रखा है सारे चीज़ों का, आप देख सकते हैं वह वही सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ दिए गए हैं कि opening stock of finished goods ten thousand units five sorry fifty thousand rupees है, Closing stock of finished goods आपको ऐसे यूनिट्स दिया रहेगा, अमाउंट मिसिंग रहेगा, ओके, और यूनिट सोल्ड किया आपने सेवनटीन थाउजेंड। यहाँ पर ये दो फार्मूला यूज़ होंगे, क्या क्या है, यूनिट सोल्ड, ठीक है, unit sold equals to opening stock of finished goods plus unit produced minus closing stock of finished goods. और closing stock of finished goods, opening stock of finished goods में आप यूनिट्स लेंगे, ओके। यहाँ पर क्या लेगा, लेंगे आप, यहाँ पर लेंगे यूनिट्स, यहाँ पर भी यूनिट्स, ओके, क्योंकि यहाँ पर यूनिट्स के बारे में बताया जा रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद cost of closing stock of finished goods, cost of closing stock of finished goods आप कैसे निकालेंगे, cost of production of current year, ठीक है, करेंट ईयर यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो मैंने बताया था यहाँ पर, ये करेंट ईयर का कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है, ओके, ठीक है। तो यहाँ पर भी मैंने लिख दिया cost of production of current year sixty thousand, ठीक है, यही आप लेंगे, डिवाइड बाय यूनिट्स प्रोड्यूस्ड, कितना यूनिट्स प्रोड्यूस किया गया, तो यूनिट्स प्रोड्यूस जो है आपको ऊपर वाले फॉर्मूला से मिल जाएगा, और जैसे मैंने वहाँ लॉजिकल तरीके से बताया वैसे भी आप निकाल सकते हैं, लेकिन आपको एग्जाम में ऐसे पिक्चर बनाकर नहीं दिया रहेगा, ऐसे ही इन्फॉर्मेशन दिए रहेंगे, ठीक है। और into closing stock of finished goods units, okay. अब हम यहाँ पर भी निकाल के देखते हैं कि क्या वैल्यू आता है। अब हम फॉर्मूला पे सारा कुछ पुट करेंगे। देखिए यहाँ पर है यूनिट सोल्ड, यूनिट सोल्ड है तो मैं डायरेक्टली यहाँ पर अप्लाई कर दे रहा हूँ, ये वाला फार्मूला भी नहीं मैं लिख रहा हूँ, अभी मैं ऊपर वाला फार्मूला पे डायरेक्टली सारा कुछ अप्लाई कर दे रहा हूँ। यूनिट सोल्ड आपको दिया गया है सेवनटीन थाउजेंड यूनिट्स, तो मैंने यहाँ लिखा seventeen thousand equals to opening stock of finished goods units, opening stock of finished goods का यूनिट्स आपको दिया गया है टेन थाउजेंड, ठीक है। फिर यूनिट्स प्रोड्यूस्ड आपको यहाँ पर नहीं दिया गया है, आपको वो कंप्यूट करना है, तो आप ऐसे लिख सकते हैं यूनिट्स प्रोड्यूस्ड। मैंने शॉर्ट में लिख दिया, यूपी लिख दिया, ओके। फिर मैं माइनस करूँगा closing stock of finished goods का यूनिट्स, ये आपको अवेलेबल है क्वेश्चन। यहाँ हो गया सेवनटीन थाउजेंड, ये हो गया ओपनिंग स्टॉक और ये हो गया closing stock, ये यूनिट्स है, ओके। ये सारे इन्फॉर्मेशन यूनिट्स के आपको दिए गए हैं, ओके। अब आप सेवनटीन थाउजेंड में से ये टेन थाउजेंड माइनस करेंगे तो हो जाएगा सेवन थाउजेंड, और ये थ्री थाउजेंड आप प्लस करेंगे तो यूनिट्स प्रोड्यूस्ड आपका आ गया कितना, टेन थाउजेंड यूनिट्स, ओके। ऐसे भी आप इस फॉर्मूला को अप्लाई करके कर सकते हैं। अब हम देखते हैं cost of closing stock of finished goods क्या होगा। Cost of Closing stock of finished goods, मैं इसको एफ जी लिख देता हूँ। ओके, यहाँ पर बताया गया है cost of production of current year, यहाँ पर सिक्सटी थाउजेंड आपको दिया गया है, ये आपने लिखा, डिवाइड बाई यूनिट्स प्रोड्यूस्ड कितने किए गए हैं यूनिट्स प्रोड्यूस्ड, ये अभी आपने निकाला टेन थाउजेंड, तो आप यहाँ कर देंगे टेन थाउजेंड, ठीक है, और closing stock of finished goods ये भी यूनिट्स, तो यहाँ पर आपको दिया गया है थ्री थाउजेंड। ओके, तो यहाँ पर भी आंसर आएगा एटीन थाउजेंड, आप कैलकुलेट करके देख लीजिएगा। ओके, मैं उम्मीद करता हूँ आपको सारा कुछ समझ आया होगा और आप अब cost of closing stock of finished goods भी आप अब निकाल पाएंगे। ओके, अब हम अगले क्लास में इसके ऊपर एक क्वेश्चन करेंगे जो अक्सर एग्जाम्स में पूछा जाता है, पूरे Cost Sheet वो बनाने को बोलता है। ओके, आज के वीडियो में इतना ही, thank you.